राजिस्थान में इस बार कॉंग्रेस इंडिया गडबंदन ने लोगसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन किया 2014 और 2019 में जिस तरह से कॉंग्रेस पार्टी 25 की 25 सीते गवा चुकी थी इस बार भारती चंतापार्टी की हैट्रिक कॉंग्रेस में रोकने का काम किया है प्रदीश की 25 लोगसभा सीटों में से कॉंग्रेस ने अपने बूते 8 लोगसभा सीटों पर जीत दर्श कराई है तो वहीं तीन सीटों पर कॉंग्रेस अलाइंस के ही प्रत्याक्षी चुनाव जीते हैं यानि कि कॉंग्रेस इंडिया गडबंदन अलाइंस ने राजिस्थान में 25 में से 11 सीटों पर जीत दर्श कराई है Congress के जीते हुए प्रत्याक्षियों ने आज Congress के प्रधिश अध्यक्ष गोविन सीह डोटासरा Congress के नेता प्रतिपक्ष्टी काराम जूली से आकर मुलाकात की और उनको शुपकामनाई दी बदाई दी गोविन सीहर डोटासरा ने सभी जीते प्रत्याक्षियों को जीतने पर शुपकामनाय और बधायां दे और कहा कि ये कॉंग्रेस के कारेकरता और पार्टी के निश्टावान प्रत्याक्षियों और जनता जनारदन के आशिरवात की जीते भारती जनता पार्टी जो कॉंग्रेस को प्लीन शिप करने की बात कह रही थी उसको कहीं ना कहीं जनता ने नकार दिया है